नवरात्र के सातवें दिन माँ भगवती के जिस स्वरूप की पूजा अर्चना का विधान है, वह देवी कालरात्रि के नाम से विख्यात है। इनका दर्शन पूजन कल्याणकारी है। भगवती संहार की शक्ति है। मृत्यु अर्थात काल का विनाश करने की शक्ति भगवती में होने के कारण इनको कालरात्रि के रूप में पूजा गया है। देवेश्वरी अकाल मृत्यु से बचाने वाली हैं, सभी भय बाधाओं का नाश करती हैं। भगवती कालरात्रि की उपासना से सभी तरह के भय से मुक्ति मिलती है। वह शत्रुओं से संबंधों में सुधार करती हैं, भौतिक ताप का नाश करती हैं। नवरात्र के सप्तमी तिथि में छह वर्षीय कन्या का पूजन करने का विधान है। प्रातः पूर्वाभिमुख व सायंकाल उत्तराभिमुख पूजन श्रेयस्कर है। संदेश: माँ काली की उपासना से आकस्मिक भय बाधाओं का विनाश होता है। शास्त्रों में इस बात का भी वर्णन मिलता है कि माता कालरात्रि के मंत्रों का शुद्ध उच्चारण करने से भूत बाधाओं से मुक्ति मिलती है और घर से इस प्रकार की नकारात्मक शक्तियां भाग जाती हैं। शास्त्रों में बताया गया है कि माता कालरात्रि के तीन नेत्र और चार भुजाएं हैं। प्रत्येक हाथ में मां ने वरद मुद्रा, अभय मुद्रा, लोहे के धातु से बना कांटा और तलवार धारण किया है। माँ गधे पर सवार होकर अपने भक्तों की प्रार्थना सुनने आती हैं। माता को गहरा नीला रंग सर्वाधिक प्रिय है। नवरात्र महापर्व के सप्तमी तिथि के दिन ब्रह्म मुहूर्त में स्नान ध्यान करें और पूजा स्थल की अच्छे से सफाई करें। इसके बाद पूजा स्थल को गंगा जल से स्टिक करें। फिर माँ को फूल, सिंदूर, कुमकुम, रोली, अक्षत इत्यादि अर्पित करें। माता कालरात्रि को नींबू से बनी माला अर्पित करें और गुड़ से बने पकवान का भोग लगाएं। इसके बाद घी का दीपक जलाएं और मंत्रों का जाप करें। फिर माँ कालरात्रि की आरती उतारें। आरती से पहले दुर्गा चालीसा और दुर्गा सप्तशती का पाठ करना बिल्कुल ना भूलें। आरती के बाद माता से अनजाने में हुई गलतियों के लिए क्षमा प्रार्थना करें।
या देवी सर्वभूतेषु माँ कालरात्रि रूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः।